शक्ति। पूरे दिनचर्या में सारा दिन हमें शक्तियाँ चाहिए। जो कलयुग की परिस्थितियाँ हैं उसमें तो बिना शक्तियों के हम विजयी बन ही नहीं सकते हैं। आज सहन शक्ति कदम कदम पर चाहिए। हाँ, किसी ने मेरी बात नहीं मानी, किसी ने गलती की, किसी ने झूठ बोला, किसी ने हमारी निंदा कर दी, किसी ने मेरा अपमान कर दिया, हाँ, या वो व्यवहार नहीं किया जो व्यवहार हम उनसे चाहते हैं। आम स्थितियां हैं, रोज़ कोई ना कोई ऐसी स्थिति पैदा होती ही है, तो हमें सहन कर लेना होता है। सहन करने के साथ साथ फिर हमें समाना भी है। कई बार सोचते हैं कितना सहन करेंगे, माना सहन करते हैं तो दूसरे हमें सहन करने में मुश्किल क्यों लगता है? हमें लगता है हम सहन करते हैं तो दूसरे हमारा फ़ायदा उठाना शुरू कर देते हैं। अगर हम उनसे प्यार से व्यवहार करते हैं तो बदले में कौन सा व्यवहार हमें मिलता है? तो कब तक सहन करेंगे, आखिर उसकी भी तो कोई सीमा है। फिर कई बार लोग सोचते हैं कि क्या हमें ही मरना पड़ेगा। अब ऐसे भी दुविधा में आ जाते हैं कि ज्ञान में चलते हैं और वो तो ज्ञान में नहीं चलते हैं, और उनके सामने अगर हमने कुछ बोल दिया, हाँ, तो Baba का नाम बदनाम होगा, तो चुप तो रह जाते हैं, सहन तो कर लेते हैं, लेकिन फिर कई बार फिर समा नहीं पाते। हाँ, दस बार सहन कर लिया, Baba कई बार कहते हैं, लेकिन ग्यारहवीं बार जाकर के बोल दिया। चलो उनको नहीं बोला तो मेरे जो चार लोग हैं जिनको हम अपना समझते हैं उनको बोल दिया कि आपको पता नहीं मैं कितना सहन करती हूँ, ऐसे ऐसे होता है मेरे साथ, आखिर कब तक मैं सहन करती रहूँगी, यस कब तक ऐसे चलेगा। तो Baba कहते हैं कि सहन किया ये तो कमाल की, लेकिन समाया नहीं, उस सहन की कमाल को धमाल में बदल दिया, तो फिर वो जमा नहीं होता। सब शक्तियां साथ साथ चाहिए। सहन करना उसको कहेंगे कि हमें लगे ही नहीं कि मैंने सहन किया, यानी ज्ञान की स्थिति इतनी मजबूत है कि सहज ही वो परिस्थिति पार हो गई, उसके बारे में कोई संकल्प हमें चला ही नहीं। वो सही मायने में सहन करना है। और फिर Baba कहते हैं कि आप किसकी आज्ञा से सहन कर रहे हो? भगवान की आज्ञा है ना, तो भगवान की आज्ञा से सहन कर रहे हैं तो उसमें Baba की दुआएं हैं, और इसीलिए सहन करने वाला ही सहनशाह बनता है।
ये मुरली में Baba ने ये कहा हुआ है। तो सहनशाह बनना माना कितना जमा होता है। तो सहन करने में तीन चार बार, दस बार हमें लग सकता है, लेकिन ज़रूर हम उस आत्मा को प्रेरणा दे रहे हैं और उसमें वो परिवर्तन आएगा, वो हमें दिखाई देगा। थोड़ा हमें धीरज रखना पड़ता है। जैसे हम सुनते हैं जो भी महापुरुष हुए जिन्होंने समाज में क्रांतिकारी परिवर्तन लाए, उनका जीवन ऐसा ही था। उन्होंने, लोगों ने उनके साथ क्या भी किया, लेकिन फिर भी उनका व्यवहार कैसे रहा? दया, क्षमा, करुणा, प्रेम का रहा। तभी वो इतने बड़े परिवर्तन ला सके, तभी वो लोगों को प्रेरणा दे सके। तो हम भी तो इतना बड़ा परिवर्तन का कार्य कर रहे हैं, पूरे विश्व परिवर्तन का कार्य कर रहे हैं, तो ये छोटी-छोटी बातें उसके आगे क्या हैं। तो सहन करने की शक्ति और समाने की शक्ति। समाने की शक्ति में Baba कहता है जो भी हम कर रहे हैं उसका हम बहुत वर्णन नहीं करें। जो भी हम सेवाएं करते हैं, मानो कईयों की आदत होती है कि उसको वर्णन करेंगे, सुनाएंगे मैंने ये किया वो किया। तो अगर हमने वर्णन किया, तो जैसे दान के लिए कहते हैं कि दान किया और फिर वर्णन कर दिया तो आधा पुण्य उसका खत्म हो जाता है, फिर वो पूरा नहीं जमा होगा आपका, जमा तो होगा लेकिन पूरा नहीं जमा होगा। तो ऐसे ही सेवाओं का वर्णन कर दिया हमने। जैसे मम्मा की विशेषता थी कि बहुत गंभीरता का गुण था, बड़ी-बड़ी सेवाएं मम्मा ने की, पर मम्मा कभी भी मुख से नहीं कहेगी कि मैंने ये किया। वो मैंपन, क्योंकि वर्णन करने में मैंपन आता है, कहीं ना कहीं देह अभिमान में आ जाते। मैंपन और मेरापन जहाँ आया सेवा खत्म हो जाती है। हम तो समझ रहे हैं कि हमने बहुत सेवा की, लेकिन क्या हुआ, वो जमा नहीं हुआ। फिर हमारी परखने की शक्ति पावरफुल होनी चाहिए, क्योंकि माया रॉयल रूपों में आती है। मोटे रूपों को तो हम पहचान लेते हैं, तो माया भी अपने रूप बदलती है फिर। तो जैसे सीता का मिसाल है शास्त्रों में कि वो नहीं परख सकी कि ये सोना हिरण है सचमुच, हाँ, या कोई माया का रूप है, तो उसने राम को मजबूर होके, मजबूर करके भेजा। जब राम ने उसको मार दिया और उसने राम की आवाज़ निकाली, तो भी वो नहीं परख सकी कि ये राम की आवाज़ नहीं है। लक्ष्मण को भेज दिया उसने। फिर जब रावण साधु का रूप धर के आया तो वो भी नहीं पहचान सकी कि ये असली साधु है या रावण है। और परिणाम क्या निकला कि उस रावण के चंगुल में वो फंस गई।
तो ऐसे ही जो माया के रॉयल रूप हैं वो कई बार हमें इस तरह से अपना बना लेते हैं और हम माया से हार खा लेते हैं। तो परखने की शक्ति है हमारी, तो हम व्यक्ति को परख सकेंगे, उसकी भाव भावनाओं को परख सकेंगे और उससे फिर हम सावधान रहते हैं, या जो भी हमें उसके प्रति सेवा करनी है। जैसे Baba कहता है हर, हर व्यक्ति की नब्ज देखो, नब्ज देख करके ही ज्ञान दो उसको क्या चाहिए। अब किसी को सुख चाहिए, किसी को शांति चाहिए। अब जिसको पानी चाहिए आप उसको पहले भोजन खिला देंगे, क्या होगा? तृप्त नहीं होगा, क्योंकि उसे पानी चाहिए। तो हम परखें आत्मा को क्या चाहिए और उस अनुसार उनकी सेवा करें। और जब वैसे सेवा करते हैं, जब उनको वो प्राप्ति हो जाती है तो फिर वो आगे की प्राप्ति के लिए भी तैयार हो जाते हैं, वो हिम्मत उनके अंदर आ जाती है।